गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स, आज हम Labh hani चैप्टर पढ़ा रहे हैं आपको। Labh hani चैप्टर SSC वगैरह में और Vanpal वन रक्षक सभी एग्जाम्स में लगभग Labh hani चैप्टर है। इसलिए Labh hani में हम देखेंगे कि प्रथम ये चार जो चीज़ें हैं Labh hani में वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हमें पता होना चाहिए विक्रय मूल्य क्या है, हमें पता होना चाहिए क्रय मूल्य क्या है, हमें पता होना चाहिए क्रय मूल्य क्या है, लाभ और हानि का प्रतिशत निकालना हमें आना चाहिए। ये बेसिक सी बात है। Labh hani के चार पांच पार्ट आएंगे। ये पहला पार्ट है। विक्रय मूल्य वो मूल्य होता है जिस पर वस्तु बेची जाती है। ये हमें सभी को पता है कि विक्रय मूल्य वो मूल्य होता है जिस पर वस्तु बेची जाती है, मतलब बेचना विक्रय है। बेचना क्या है? विक्रय है। और खरीदना क्या है? जिस मूल्य पर वस्तु खरीदी जाती है वो क्रय मूल्य है। ये तो साधारण सी बात है, ये सभी जानते हैं। जिस वस्तु, जिस मूल्य पर वस्तु खरीदी जाती है वो क्रय मूल्य हो गया। तो खरीदना क्रय है और बेचना विक्रय है। इसे कई बार लागत भी कह देते हैं, लागत मूल्य भी कहते हैं। अब हमें ये पता होना चाहिए कि लाभ और हानि कैसे निकालें। बेसिक सा क्वेश्चन तो लाभ हानि का ही होता है कि लाभ और हानि, लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत ज्ञात करना चाहिए तो कैसे ज्ञात करें। लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत ज्ञात करने के लिए लाभ और हानि दोनों है वो लागत मूल्य या क्रय मूल्य पर निकलती हैं। लाभ और हानि है वो क्रय मूल्य पर निकाली जाती है, ये आप नोट कर लो। लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत आप निकालो हमेशा तो क्रय मूल्य नीचे देना है। क्रय मूल्य क्या देना है? नीचे देना है। जैसे लाभ कब होगा? जब बेचेंगे ज़्यादा में। लाभ कब होगा? जब ज़्यादा में बेचेंगे। लाभ होगा जब ज़्यादा में बेचेंगे, इसका मतलब है विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, लाभ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? लाभ हो जाएगा। अब लाभ का प्रतिशत निकालना चाहते हैं तो जो चीज़ चाहिए हमें वो ऊपर ऊपर रखो, मतलब लाभ ऊपर रखो। किस पर निकलता है लाभ? क्रय मूल्य पर निकलता है। लाभ किस पर निकलता है? क्रय मूल्य पर निकलता है, इसलिए क्रय मूल्य नीचे रखेंगे और प्रतिशत में चाहिए कितने से गुना करेंगे? सौ से। यही हानि में होता है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ये तो कर ही लोगे, है ना। हानि ऊपर रखेंगे, क्रय मूल्य पर निकलता है इसलिए क्रय मूल्य नीचे और इंटू क्या कर देंगे? सौ कर देंगे। ये लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत ज्ञात करने का सूत्र है। जो बेसिक चीज़ है वो पता होनी चाहिए, तभी हम शॉर्टकट पर जा सकते हैं। मेन चीज़ ये है, हमें बेसिक चीज़ों का पता होना चाहिए। शॉर्टकट भी तभी आता है जब सूत्र बहुत ज़्यादा सीख लें और उन पर हमारी प्रैक्टिस हो जाती है, तब हम शॉर्ट कट पर आ सकते हैं, तेज़ी से निकाल सकते हैं क्वेश्चंस को, इसलिए ज़्यादा शॉर्टकट भी हानिकारक होता है। कई बार बच्चे और कॉन्फिडेंस में आकर क्वेश्चन को गलत कर देते हैं। लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत, लाभ और हानि हमेशा क्रय मूल्य पर निकलेंगे, इसलिए क्रय मूल्य नीचे रहेगा। लाभ चाहिए तो लाभ ऊपर, हानि चाहिए तो हानि ऊपर रखेंगे। प्रतिशत में किसी भी चीज़ को बदलने के लिए सौ से गुणा करेंगे। हम टाइप से चलेंगे। टाइप में फर्स्ट टाइप में पढ़ा रहा हूँ आपको लाभ प्रतिशत। पहली टाइप है, साधारण सी है, लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करना। लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करना। क्वेश्चन भी साधारण लेते हैं। सबसे सरल टाइप लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत हमें निकालना आना चाहिए। मैंने क्वेश्चन लिया है, वो देखिए, एक वस्तु का क्रय मूल्य, हमें लाभ प्रतिशत और हानि प्रतिशत निकालनी है। बहुत ही इजी क्वेश्चन है। एक वस्तु का क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का क्या दे रखा है, अनुपात दे रखा है। क्या दे रखा है, अनुपात दे रखा है। इसका मतलब क्रय मूल्य मतलब खरीदा, कितने में खरीदा, पाँच रुपए में खरीदा। कितने रुपए में खरीदा, पाँच में। और विक्रय मतलब बेचा, विक्रय मतलब क्या किया, बेचा क्वेश्चन में कितने में ये माना हुआ है, कितने में बेचा, चार रुपए में बेचा। इसका मतलब हमें लाभ और हानि निकालनी है, तो यहाँ पर क्या हो रही है, हमें खरीदा गया है, कितने में खरीदा, खरीदा हम यहाँ पर क्रय किया, क्रय पहले नाम लिखा है तो अनुपात पहले क्रय का आएगा। खरीदा यहाँ पर पाँच रुपए में और बेचा यहाँ पर कितने में, चार रुपए में बेचा। इसका मतलब कम में बेचा है तो क्या होगी, हानि होगी। क्या होगी, हानि होगी। हानि प्रतिशत ज्ञात करने के लिए इसका दोनों का अंतर, विक्रय मूल्य क्रय मूल्य का अंतर हानि होती है, मतलब पाँच में से चार घटाएंगे, हानि कितनी है वो ऊपर दे दो एक। क्रय मूल्य हमेशा नीचे लगेगा, जो स्टार्टिंग वाला अनुपात है वो क्रय मूल्य का है, ये क्रय मूल्य है, ये क्या है, क्रय है, वो नीचे लग गया। क्रय मूल्य हमेशा नीचे लगेगा। और प्रतिशत में ज्ञात करने के लिए कितने से गुणा करेंगे, सौ से। इसका मतलब ये कितना आ गया, बीस प्रतिशत आ गया। कितना प्रतिशत हानि आ गई, बीस प्रतिशत हानि आ गई। अब इसमें सबसे इम्पोर्टेंट यही चीज़ है कि ये ना करके हम ऐसे करें कि हमने पाँच में खरीदा, क्रय मतलब पाँच में खरीदा, बेचा चार में, कितने की हानि, एक की, कितने पर, पाँच पर, इंटू कितना, सौ, यहीं पर कितना कर दिया, बीस प्रतिशत कर दिया। ये इतना ही होता है। ऑनलाइन एग्जाम से वहीं पर कर दिया जाता है, ये ऐसे अलग से नहीं लिखा जाता, ठीक है। ये क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य का अनुपात है। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं ऐसा ही। एक वस्तु के क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य और क्रय मूल्य का अनुपात आठ अनुपात तीन है। लाभ या हानि ज्ञात करनी है। विक्रय पहले वाला है, विक्रय मतलब यहाँ पर ये विक्रय है और क्रय कौन सा है, ये वाला क्रय है। मतलब हमने खरीदा कितने में, तीन में, और बेचा कितने में, आठ में। हमें कितने का लाभ हुआ, लाभ होगा, लाभ प्रतिशत होगा, कितने का लाभ होगा, इन दोनों का अंतर मतलब पाँच रुपये का लाभ। कितने रुपए का लाभ, पाँच रुपये का लाभ। कितने पर होगा, क्रय पर होगा। कितने पर होगा? होगा क्रय पर निकाला जाएगा, मतलब तीन ऊपर देंगे। कितना ऊपर देंगे? क्रय मूल्य नीचे देंगे, तीन नीचे दे दिया और इंटू कितना कर देंगे? सौ, मतलब पाँच सौ बट्टा तीन आएंगे। पाँच सौ बट्टा कितने आएंगे? तीन प्रतिशत। और ये वैसे निकालना चाहिए तो वैसे भी निकाल सकते हैं, पाँच सौ बट्टा तीन प्रतिशत का लाभ हो गया। ये ये आपको आना चाहिए, सीधा इस तरीके से निकलता है, ठीक है। ये है क्रय मूल्य विक्रय मूल्य का अनुपात, बहुत बार पूछ लेता है। टाइप नंबर दो में हम ये बताने जा रहे हैं कि विक्रय मूल्य यदि दिया हुआ है, हमें कितना विक्रय मूल्य दिया हुआ होगा और दो विक्रय मूल्य देगा। क्या देगा? दो विक्रय मूल्य देगा और हमें क्रय मूल्य निकालना है। क्या निकालना है? क्रय मूल्य निकालना है। जैसे विक्रय मूल्य देने पर क्रय मूल्य निकालना, विक्रय मूल्य देने पर क्या निकालना? क्रय मूल्य निकालना। विक्रय मूल्य देने पर क्रय मूल्य निकालना। जैसे कैसे देगा? जैसे हमें विक्रय मूल्य दे दिया, विक्रय मूल्य हमें हज़ार रुपये दे दिया और उस पर लाभ हो रहा है, मान लो उस पर लाभ हो रहा है बीस परसेंट, उस पर कितना लाभ हो रहा है? बीस परसेंट। और हमें क्या पूछेगा? क्रय मूल्य ज्ञात करो या लागत मूल्य ज्ञात करो। तो सीधा सा है, विक्रय मूल्य यहाँ पर बीस प्रतिशत लाभ है तो विक्रय मूल्य सौ यदि क्रय मूल्य मानेंगे तो विक्रय मूल्य कितना होगा? एक सौ बीस। और क्वेश्चन वाला विक्रय मूल्य क्या दे देंगे? इसके ऊपर दे देंगे, मतलब हज़ार। और क्रय मूल्य में पूछा तो कितने से गुणा कर देंगे? सौ से गुणा कर देंगे। तो ये इजी क्वेश्चन है, विक्रय मूल्य देने पर क्रय मूल्य ज्ञात करना। क्वेश्चन है, किसी वस्तु को बीस प्रतिशत हानि पर आठ हजार रुपये में बेची गई वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात करें। मतलब वस्तु विक्रय कितने में की गई है? वस्तु विक्रय कितने में की गई? आठ हजार में। कितने की हानि पर? बीस प्रतिशत की हानि पर। हमें क्या पूछा है? क्रय मूल्य। क्वेश्चन निकालने का तरीका ये होता है, क्रय मूल्य हम कितना मान लेते हैं? सौ मानकर चलते हैं। क्रय मूल्य कितना मानते हैं? सौ मानते हैं। तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा? हानि होती है तो सौ में से घटा दो और लाभ होता है तो सौ में जोड़ दो। सौ में से बीस प्रतिशत हानि घटाई तो कितना विक्रय हुआ? अस्सी रुपये विक्रय हुआ। सौ में से बीस प्रतिशत हानि घटाई तो कितना विक्रय हुआ? अस्सी रुपये विक्रय हुआ। इनमें से हमें जो क्वेश्चन में दिया हुआ है वो उन्हीं के ऊपर रखना है। मतलब क्रय मूल्य दिया हुआ है, नहीं दिया हुआ है, क्रय मूल्य ज्ञात करना है तो इसे तो गुणा में रखेंगे, इसे तो किस में रखेंगे? गुणा में। विक्रय मूल्य दिया हुआ है, विक्रय मूल्य दिया हुआ है वो इसके ऊपर रख दो आठ हज़ार। यहाँ पर हमारा माना हुआ अस्सी था और यहाँ पर कितना है? आठ हज़ार है, इसलिए अस्सी के बराबर आठ हज़ार। और हमें कितना चाहिए? क्रय मूल्य चाहिए, क्रय मूल्य चाहिए तो ये सौ से क्या कर देंगे? गुणा कर देंगे, मतलब सौ को गुणा में ले लेंगे। आठ और आठ जीरो से जीरो कट गया, कितना हो गया क्रय मूल्य? दस हज़ार रुपये हो गए। कितने हो गए? दस हज़ार रुपये क्रय मूल्य हो गया। इजी क्वेश्चन, यहाँ से सीधा निकालना अपन को।
सीधा कैसे निकालोगे? ऐसे ही निकालते हैं सीधा। जैसे सौ की चीज़ की बीस बीस प्रतिशत हानि पर बेची है, बीस प्रतिशत हानि पर बेची है, सौ की चीज़ कितने बिकेगी? अस्सी में बिकेगी। यहाँ पर कितने में बेची जा रही है? अस्सी में बिकेगी। हमारी तरफ से सौ में, सौ की चीज़ कितने बिकेगी? अस्सी में। तो विक्रय अस्सी में की, क्वेश्चन में कितने में की? आठ हज़ार में की, यहाँ पर रख दिया। हमें क्या चाहिए? क्रय मूल्य। क्रय मूल्य हम कितना मानते हैं? सौ मानते हैं, सौ से गुणा कर दिया, यहीं के यहीं काट दो, है ना, कितना हो जाएगा? दस हज़ार हो जाएंगे। ठीक है, अब इस क्वेश्चन को कैसे हम चेंज कर सकते हैं? टाइप में, नेक्स्ट टाइप में विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य ज्ञात करना। विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य, मतलब क्वेश्चन में विक्रय मूल्य दे देगा और फिर विक्रय मूल्य ही ज्ञात कराएगा। एक विक्रय मूल्य ऑलरेडी दे रखा है यहाँ पर और फिर से विक्रय मूल्य ही ज्ञात कराएगा। क्रय मूल्य तो सब निकाल लेते हैं, विक्रय मूल्य ज्ञात कराएगा। तो टाइप यहाँ पर चेंज कर रहा हूँ, विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य ज्ञात करना, थर्ड टाइप। ऐसे टाइप चलेंगी ताकि आप डिफरेंस कर सको। विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य निकालना, विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य निकालना। अब क्वेश्चन में इस पे चेंज कैसे कर सकते हैं वो देखिए। उसी क्वेश्चन को मैंने चेंज किया, विक्रय मूल्य देने पर विक्रय मूल्य निकालना। इसका मतलब है क्वेश्चन में विक्रय मूल्य दिया हुआ होगा और हमें दोबारा से क्या पूछेगा, विक्रय मूल्य ही पूछेगा। अब देखिए, मैं इस फॉर्मेट पर चलता हूँ, ये क्रय मूल्य लिखता हूँ हमेशा, यहाँ पर क्या लिखता हूँ, विक्रय मूल्य लिखता हूँ। इसी फॉर्मेट पर चलता हूँ। क्रय मूल्य हमेशा कितना मानता हूँ, सौ मानता हूँ। सौ रुपये की चीज़ बीस प्रतिशत हानि पर बेची गई। सौ रुपये की चीज़ कितने प्रतिशत हानि पर बेची गई, बीस प्रतिशत हानि पर बेची गई, मतलब सौ की चीज़ बीस घटा दो अस्सी में बेची। क्वेश्चन में कितने में बेची, आठ हज़ार में बेची। क्वेश्चन में कितने में बेची, आठ हज़ार में बेची। तो ये विक्रय है, इस विक्रय के ऊपर आठ हज़ार वाला क्वेश्चन वाला विक्रय रख दिया आठ हज़ार रुपये। अब हमें क्रय मूल्य नहीं पूछा, हमें क्या पूछा है, पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाने के लिए क्या चाहिए हमें, वस्तु कितने में बेची, हमें वापस विक्रय मूल्य ही चाहिए, इसलिए इस सौ से गुणा तो नहीं करेंगे, ये तो कोई काम का नहीं रहा, क्रय मूल्य पूछा नहीं है। पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाना है तो ये सौ वाली वस्तु कितने में बिकेगी, एक सौ पच्चीस में। कितने में बेचेंगे, कितने में बेचेंगे इसको, एक सौ पच्चीस प्रतिशत चाहिए। कितना प्रतिशत चाहिए, एक सौ पच्चीस चाहिए। सौ की जगह हमें पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत हानि थी यहाँ पर, यहाँ पर पच्चीस प्रतिशत लाभ है, जितना लाभ चाहिए आप उसको गुणा में रखिए और सौ में लाभ को जोड़ेंगे, है ना, तो सौ को में लाभ को जोड़ेंगे तो कितना आएगा, एक सौ पच्चीस आएगा। इसलिए विक्रय मूल्य ज्ञात करना है, विक्रय मूल्य को गुणा में रख दिया, उसको क्या रख दिया, गुणा में रख दिया। एक सौ पच्चीस, पच्चीस प्रतिशत लाभ चाहिए, सौ में पच्चीस जोड़ दिया, जो लाभ चाहिए उसको जोड़ दिया, डबल जीरो से डबल जीरो कट गया। आपको कितने में बेचना होगा, बारह हज़ार पाँच सौ रुपये में बेचने से बीस पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो जाएगा। ये सिंपल क्वेश्चन है।
एक और देख लेते हैं। क्वेश्चन ये है, वही क्वेश्चन है, इसको सीधा निकालने का तरीका देखिए, जहां पर क्वेश्चन पड़ा है वहीं का वहीं निकालना होता है। तो देखिए कैसे करेंगे। किसी वस्तु को दस प्रतिशत हानि, किसी वस्तु को दस प्रतिशत हानि पर पैंतालीस सौ रुपये में बेचा, किसी वस्तु को दस प्रतिशत हानि पर पैंतालीस सौ रुपये में बेचा, इसका मतलब हम सौ रुपये की चीज़ माने तो दस प्रतिशत हानि पर बेचेंगे तो कितने बेचेंगे, नब्बे में बेचेंगे। कितने बेचेंगे, नब्बे में। तो विक्रय के ऊपर विक्रय दे दिया, विक्रय के ऊपर क्या दे दिया, विक्रय दे दिया। अब हमें क्या चाहिए, उस वस्तु पर दस प्रतिशत का क्या चाहिए हमें, लाभ। सौ की चीज़ को कितने में बेचेंगे, हमें लाभ चाहिए और हमें विक्रय मूल्य चाहिए। कौन सा मूल्य चाहिए हमें, विक्रय मूल्य चाहिए। तो विक्रय मतलब विक्रय चाहिए, बेचना चाहिए। तो दस पर सौ वाली चीज़ कितने में बेचेंगे, दस के लाभ पर एक सौ दस में बेचेंगे। सौ वाली चीज़ कितने में बेचेंगे, दस के लाभ पर एक सौ दस में बेचेंगे। यहाँ से सीधी काटा कर दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। और ये हो जाएंगे पचपन सौ रुपये। ये कितने हो जाएंगे, पचपन सौ रुपये हो जाएंगे। इस तरह से आपको क्वेश्चन यहाँ पर ही निकालना है। ये तरीका समझाने का होता है कि क्रय मूल्य है वो सौ रुपये माना, विक्रय मूल्य कितना हुआ आपका दस प्रतिशत हानि है तो कितने बेचेंगे, नब्बे में। क्वेश्चन में कितने में बेचा, पैंतालीस सौ में, वो ऊपर दे दिया। आपको क्रय मूल्य चाहिए तो सौ से गुणा कर दो, परंतु क्रय मूल्य नहीं मांगा, विक्रय मांगा वापस। दस प्रतिशत का लाभ चाहिए तो कितने में बेचोगे, सौ की चीज़ कितने में बेचोगे, दस के लाभ पर एक सौ दस में बेचोगे। ये आपका उत्तर आ जाएगा। ये आपका क्या आ जाएगा, उत्तर आ जाएगा पचपन सौ रुपये। ये इजी गेटिंग ट्रिक्स है। आगे बढ़ते हैं टाइप नंबर चार में। दो विक्रय मूल्य दे देगा, आपको पूछेगा लाभ प्रतिशत कितना है। जैसे इसी क्वेश्चन में एडवांस में चलेंगे चौथी टाइप में कि दो विक्रय मूल्य देगा, दो विक्रय मूल्य देकर लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत ज्ञात करना। दो विक्रय मूल्य दे देगा, आपको लाभ प्रतिशत हानि प्रतिशत ज्ञात कराएगा। हो सकता है एक विक्रय मूल्य पर जैसे बेचा वस्तु को हानि हो रही हो और दूसरा विक्रय मूल्य पर क्या हो रहा हो, लाभ हो रहा हो, वो लाभ प्रतिशत आपको निकालना पड़ेगा। क्वेश्चन डालते हैं। क्वेश्चन ये है, मैंने जो कैलकुलेशन हार्ड ना हो इसके लिए सरल फिगर्स डाल रखे हैं ताकि आपको समझ, आपको समझना है, फिर तो आपको प्रैक्टिस करनी है। प्रैक्टिस से कैलकुलेशन तेज होती है, फास्ट होती है, प्रैक्टिस से ही कैलकुलेशन फास्ट होती है। पहले आपको समझना है, क्वेश्चन समझ में आना चाहिए, उसके बाद में प्रैक्टिस बनती है। इसलिए मैंने ये जो फिगर्स हैं जो कैलकुलेशन के लिए सरल रखता हूँ।
ये देखिए, एक व्यापारी किसी वस्तु को 20% हानि पर 2000 रुपये में बेचता है। मतलब कहने का अर्थ है कि इस लाइन से हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं। इस लाइन से हम क्या निकाल सकते हैं? क्रय मूल्य निकाल सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया आपको, मैं यहाँ पर क्रय मूल्य लिखता हूँ और विक्रय मूल्य लिखता हूँ। हमेशा क्रय मूल्य मैं कितना मानता हूँ? 100 मानता हूँ। 100 की चीज़ यहाँ पर 20% हानि पर बेची, मतलब कितने में बेची? 80 में बेची। 100 की चीज़ कितने बेची? 80 में। 20% हानि पर कितने में बेची? यहाँ 80 में बेची। क्वेश्चन में रियल में कितने बेची वो ऊपर दे दो। विक्रय के ऊपर क्या देंगे? विक्रय देंगे। यहाँ पर बेची है विक्रय 2000 रुपये ऊपर दे दिए। हमारा क्रय मूल्य हम निकाल लेंगे। क्रय मूल्य 100 है तो 100 से गुणा कर देंगे, क्रय मूल्य हमारे पास आ जाएगा। ये आ जाएगा क्रय मूल्य अपना कितना आ जाएगा वो देखिए, पच्चीस सौ रुपये क्रय मूल्य आ गया। पच्चीस सौ रुपये में खरीदी वस्तु, कितने में खरीदी? पच्चीस सौ रुपये में खरीदी। पच्चीस सौ की वस्तु यदि छः हज़ार में बेचें, ये कह रहा है पच्चीस सौ की वस्तु कितने में बेचें? छः हज़ार रुपये में बेचने पर लाभ या होगा या हानि होगी। तो पच्चीस सौ की वस्तु खरीदी, बेची कितने में? छः हज़ार में, तो ज़्यादा में बेची है तो क्या होगा? लाभ होगा। क्या होगा? लाभ होगा। लाभ प्रतिशत हमें ज्ञात करना है। लाभ प्रतिशत हमें क्या करना है? ज्ञात करना है। पच्चीस सौ की वस्तु छः हज़ार में बेची तो कितने का लाभ हुआ, घटा कर देख लें आप, है ना। कितने का लाभ हुआ? पच्चीस सौ की वस्तु क्रय कितने में की? पच्चीस सौ में बेची, छः हज़ार में कितने का लाभ हुआ वो देख लें, ठीक है। पैंतीस सौ का क्या हो गया आपका लाभ हो गया। लाभ ऊपर लिख दिया पैंतीस सौ, बट्टा कितने का देंगे? छः हज़ार का या पच्चीस सौ का या दो हज़ार का? ये तो विक्रय है, विक्रय का बट्टा नहीं लगता, छः हज़ार में बेची है तो क्रय मूल्य का बट्टा लगेगा। तो मतलब लाभ और लाभ और हानि किस पर निकलती है? क्रय मूल्य पर, इसलिए कितने का बट्टा लगेगा? पच्चीस सौ का बट्टा लगेगा। इंटू कितने से करेंगे? सौ से करेंगे, ठीक है। ये आप कैलकुलेशन कर सकते हैं, ठीक है। कितने प्रतिशत लाभ हो जाएगा वो देख लीजिए, ठीक है, एक सौ चालीस प्रतिशत लाभ। अब इसको शॉर्ट कैसे करें? शॉर्ट करने के लिए इतना ये आप निकाल सकते हो, ठीक है, आसानी से निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। यदि स्पीड अच्छी है तो आसानी से ये निकाला जा सकता है। इसको शॉर्ट इस तरीके से कर सकते हैं कि यहाँ पर दो हज़ार में बेची, बीस प्रतिशत हानि भी, तो इसका क्रय मूल्य यहीं पर निकाल लो, ये कितना है? अस्सी है, और इंटू हंड्रेड कर दो, यहीं पर ये क्रय मूल्य आपका आ जाएगा। ये क्या आ जाएगा? क्रय मूल्य आ जाएगा। फिर इससे घटा दो और लाभ या हानि प्रतिशत ज्ञात कर दो, तो वही उत्तर आएगा आपकी, कोई दिक्कत नहीं आएगी। यहाँ पर ही काट दिया करो, यहीं से सीधा, ये लिखने की भी ज़रूरी नहीं है क्योंकि इसको इसको समझाने के लिए लिखा जाता है।
मैंने एक क्वेश्चन और डाला आपकी थोड़ा स्पष्ट करने के लिए कि दो विक्रय मूल्य दिए हुए होंगे और हमें क्या निकालना है, लाभ या हानि प्रतिशत निकालनी है। एक विक्रय मूल्य यहाँ पर दिया बारह सौ पचास रुपये, दूसरा विक्रय मूल्य यहाँ पर दिया कितना रुपये, पाँच हज़ार रुपये। बारह सौ पचास पर हमें पता है कितना लाभ हो रहा है, पच्चीस प्रतिशत लाभ हो रहा है। हमें देखना है कि पाँच हज़ार रुपये पर लाभ होता है या हानि होती है, तो हम सीधा निकाल सकते हैं। तरीका यह है क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य ऐसे निकालेंगे। हमें पहले क्रय मूल्य का पता होना चाहिए कि वस्तु कितने में खरीदी है, तभी हम देख सकते हैं कि पाँच हज़ार रुपये पर लाभ होगा या हानि होगी। तो पहले हमें क्रय मूल्य निकालना पड़ेगा। पहले कौन सा मूल्य निकालना पड़ेगा, क्रय मूल्य निकालना पड़ेगा। सौ की चीज़ है वो कितने में बेचेंगे, पच्चीस प्रतिशत का लाभ होगा तो एक सौ पच्चीस में बेचेंगे। क्वेश्चन में कितने में बेची, बारह सौ पचास में। वो विक्रय के ऊपर विक्रय दे दिया, क्वेश्चन वाला ऊपर रहता है हमेशा, हमारा माना हुआ हमेशा नीचे रहता है। एक सौ पच्चीस से एक सौ पच्चीस कट गया। क्रय मूल्य निकालना चाहते हैं गुणा कर दें, मतलब क्रय मूल्य हमारा कितना आ गया, ये आ गया हज़ार रुपये। ये कितना आ गया, हज़ार रुपये आ गया, क्रय मूल्य हज़ार रुपये आ गया। क्वेश्चन में कितने में बेची है, हज़ार की चीज़ कितने में बेची है, पाँच हज़ार में बेची है। क्वेश्चन में हज़ार की चीज़ कितने बेची है, पाँच हज़ार में बेची है। आपको क्या होगा, लाभ होगा, ज़्यादा में बेचती, क्या हो गया, लाभ हो गया। लाभ प्रतिशत चाहिए, लाभ कितना हुआ, पाँच हज़ार, हज़ार की चीज़ पाँच हज़ार में बेची, मतलब कितने का लाभ, चार हज़ार का लाभ। कितने पर, विक्रय मूल्य पर। लाभ और हानि कि, किस पर निकलती है, क्रय मूल्य पर निकलती है। हज़ार नीचे देंगे, इंटू कितने से करेंगे, सौ से, प्रतिशत में ज्ञात करने के लिए सौ से गुणा करेंगे। ट्रिपल जीरो से ट्रिपल जीरो चला गया, कितने प्रतिशत लाभ है, चार सौ प्रतिशत का लाभ है। ये बनाए हुए क्वेश्चन है, वहाँ पर चार सौ प्रतिशत का लाभ ना आकर हो सकता है चालीस प्रतिशत बीस प्रतिशत लाभ है। यहाँ पर ये फिगर्स कम कर सकते हैं, ये फिगर्स कम भी आ सकती है वहाँ पर, जैसे ऐसे आ सकती है कि पाँच हज़ार की जगह आपको लिख दे कि अठारह सौ रुपये में, अठारह सौ रुपये में बेचने पर कितना लाभ होगा। तो आपको हज़ार रुपये की चीज़ कितने में बेची है, हज़ार की चीज़ कितने बेची, अठारह सौ में, मतलब कितने का लाभ, आठ सौ का, कितने पर, हज़ार पर, इंटू कितना करेंगे, सौ, ट्रिपल जीरो से ट्रिपल जीरो चला गया, कितने प्रतिशत लाभ हो गया, अस्सी प्रतिशत। ऐसे चेंज किया जा सकता है। क्वेश्चन दो विक्रय मूल्य देने पर इस तरीके से आपको निकालना है। यहाँ से भी सीधा भी निकाल सकते हैं, सीधा ये निकलेगी भी ज़रूरी नहीं है, ये लिखने में टाइम लगता है, इसलिए यहाँ से निकालेंगे। सौ की चीज़ एक सौ पच्चीस में बेचेंगे, कितने बेचेंगे, एक सौ पच्चीस में। हमें क्रय मूल्य निकालना पड़ेगा क्योंकि हमारे पास दो विक्रय मूल्य हैं। कितने विक्रय मूल्य हैं, दो विक्रय मूल्य हैं। हमें क्रय मूल्य तो निकालना पड़ेगा। क्रय मूल्य के लिए सौ से गुणा कर दो, क्रय मूल्य के लिए सौ से गुणा कर दो। क्रय मूल्य के लिए सौ से गुणा किया, कितना रुपया आ गया, हज़ार रुपया क्रय मूल्य आ गया। हज़ार की चीज़ अठारह सौ में बेचेंगे, मतलब लाभ हो गया, कितना हो गया, लाभ हो गया कितने का, आठ सौ का। बट्टा कितने लगाएंगे, हज़ार इंटू कितना करेंगे, सौ, सीधा आ जाएगा आपके कितने प्रतिशत लाभ हो रहा, अस्सी प्रतिशत क्या हो रहा, लाभ हो रहा, अस्सी प्रतिशत क्या हो रहा, लाभ हो रहा।
ये चीज़ है। टाइप नंबर फाइव लेंगे जो कि इम्पोर्टेंट है। अभी तक तो बहुत ही इजी क्वेश्चन चल रहे थे, धीरे धीरे ये हार्ड होते जाएंगे। चौथे पांचवें जब पार्ट आएगा तो बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएंगे। देखिए ला, दो लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत का अंतर देकर क्रय मूल्य पूछे। आपको अंतर देगा कि मैं 25% हानि पर किसी वस्तु को बेचता हूँ, 25% हानि पर किसी वस्तु को क्या करता हूँ, बेचता हूँ, और यदि उसी वस्तु को मैं लाभ पर बेचना शुरू कर दूं, मान लो 10% लाभ पर बेचना शुरू कर दूं, तो मुझे अधिक रुपए मिलेंगे। वो कितने मिलेंगे? वो मुझे अधिक रुपए मिलेंगे। वो मान लो ये कह देगा कि मुझे अधिक रुपए 350 रुपये अधिक मिलते हैं। 350 रुपये क्या मिलते हैं? अधिक मिलते हैं, क्योंकि यहाँ पर हानि पर बेच रहा था, यहाँ पर लाभ में बेच रहा है, आपको ज़्यादा रुपये मिलते हैं, 350 रुपये अधिक मिले। तो मेरा क्या ज्ञात करें? क्रय मूल्य ज्ञात करो। क्या ज्ञात करो? क्रय मूल्य ज्ञात करो। दो लाभ या दो हानि, यहाँ पर हानि हानि भी दे सकता है, लाभ लाभ भी दे सकता है, ठीक है। इसको हल करने का जो सीधा सा तरीका है, देखिए यहाँ पर 25% हानि पर बेच रहा था, यहाँ पर 25% हानि पर बेच रहा है, मतलब कितने में बेच रहा है? 75 में। ये 10% लाभ पर बेच रहा है, मतलब कितने बेच रहा है? 110 में। 75 और 110 के बीच का अंतर यहाँ पर देना है। यहाँ क्वेश्चन में असलियत में 350 में बेच रहा मान लो, तो यहाँ पर इनका अंतर यहाँ पर देना है, मतलब कितना हो गया? 35। ये हानि और लाभ ये विपरीत होंगे तो ये हमेशा जुड़ जाते हैं। हानि हानि होगा तो घट जाएगा, लाभ लाभ होगा तो क्या हो जाएगा? घट जाएगा। और हानि और लाभ ऐसे दे रखा होगा, विपरीत है हानि और लाभ, तो ये जुड़ जाता है, मतलब यहाँ पर 35 से सीधा कट जाएगा। क्रय मूल्य पूछते तो कितने से गुणा कर देते हैं? 100 से। इस क्वेश्चन का एडवांस जो है वो मैं आपको बताऊंगा, फिलहाल ये क्वेश्चन लेते हैं। क्वेश्चन ये है, किसी वस्तु को 25% हानि की बजाय कितने पर लाभ पर बेच रहे हैं? 5% लाभ पर बेच रहे हैं। वस्तु से दुकानदार को विक्रय के रूप में कितना रुपया ज़्यादा मिल रहा है? 600 रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं। कितने रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं? 600 रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं। यदि मैं मानूं कि क्रय मूल्य 100 है, क्रय मूल्य कितना है? 100 है। 25% हानि पर बेचेंगे तो कितने में बेचा? पहले बार में कितने में बेचा हमने? 75 रुपये में बेचा। कितने रुपए में बेचा? 75 रुपये में बेचा। फिर कितने प्रतिशत लाभ पर बेच रहा है? 5% लाभ पर बेच रहा है, मतलब 105 रुपये में बेचा। फिर कितने में बेचा? 105 रुपये में। इसका अंतर कितना, हमें 100 रुपये में कितना ज़्यादा मिला वो देखिए। 75 से 105 में आ गए। 25% हानि में 75 में बेच रहे थे, 5% लाभ होगा तो 100 की चीज़ 105 में बेचेंगे, मतलब हमें जो ज़्यादा मिल रहे हैं, अधिक मिल रहा है, वो मिल रहा है 75 और 105 का अंतर।
पचहत्तर और एक सौ पाँच का अंतर होता है तीस। क्वेश्चन में हमें कितना ज़्यादा में मिल रहा है वो ऊपर दे दीजिए, अधिक के ऊपर अधिक देंगे, अधिक के ऊपर कितना देंगे, अधिक। ये तो सौ हमारा माना हुआ है, ये नीचे रहता है। क्वेश्चन वाला अधिक मिला, जो पैसे हमें विक्रय के रूप में जो अधिक मिले हैं वो मिले हैं छः सौ, वो रियल वाला ऊपर दे देंगे। हमें क्या चाहिए, क्या ज्ञात करना है, क्रय मूल्य जो चाहिए उसको गुणा कर देंगे। तो क्रय मूल्य से गुणा करेंगे तो कितने से गुणा करेंगे, सौ से गुणा कर देंगे, इसलिए ये कट काट देंगे। और ये कितना आ गया आपको ना, क्रय मूल्य कितना आ गया, दो हज़ार रुपये आ गया। क्रय मूल्य कितना आ गया, दो हज़ार रुपये आ गया। अब इसको सीधा भी निकाल सकते हैं। यदि हानि हानि है तो आप सीधा है ना, हानि हानि को क्या कर सकते हो, सीधा माइनस कर सकते हो। हानि हानि को माइनस कर दो, लाभ लाभ क्वेश्चन में दे रखा है तो उसको भी आप माइनस कर दो, ठीक है। और लाभ और हानि विपरीत दे रखे हैं तो आप उनको दोनों को प्लस करके क्वेश्चन को निकाल सकते हो। जैसे इस क्वेश्चन को ऐसे ऐसे निकालने से अच्छा है कि यहाँ पर 25% की हानि है और यहाँ पर 5% क्या क्या है, लाभ है। लाभ और हानि दोनों विपरीत है, दोनों को जोड़ दो, कितना ज़्यादा मिलेगा, 25 और 5 कितना अधिक मिलेगा हमें, कितना रुपये अधिक मिलेगा, सौ पर, सौ पर कितना रुपये अधिक मिलेगा, 25 और 5 कितना, 30, सौ पर मिल रहे हैं। क्वेश्चन में कितना अधिक मिलेगा, 600 रुपये। और हमें क्या चाहिए, क्रय मूल्य। क्रय मूल्य के लिए हमें कितने से गुणा कर देंगे, 100 से। ऐसे आप सीधा निकालोगे तो सरल रहेगा, ये आप सीधा निकालोगे तो सरल रहेगा। अब इस क्वेश्चन को कैसे बदलते हैं वो नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, SSC में कैसे आ रहे हैं क्वेश्चन वो देखिए। यही क्वेश्चन है परंतु उसको थोड़ा सा चेंज कर किया हुआ है, वो देखते हैं। क्वेश्चन थोड़ा सा एडवांस लिया हमने, थोड़ा सा एडवांस लिया है, क्वेश्चन वही है, टाइप वही है, लाभ और हानि प्रतिशत का अंतर देगा। क्रय मूल्य हमें पूछा परंतु इसमें क्रय मूल्य नहीं पूछ रहा, हमें उससे इसमें क्या पूछ रहा है, वापस विक्रय मूल्य ही पूछ रहा है, तो कोई दिक्कत नहीं है, हम इसका क्या निकाल देंगे, क्रय मूल्य निकाल कर विक्रय मूल्य निकाल देंगे, या सीधा भी विक्रय मूल्य निकाला जा सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर देखिए हानि कितनी हो रही है ऊपर, 20% हानि पर बेचता है। 20% क्या होता है, हानि पर बेचता है, मतलब कितने में बेच रहा है, अस्सी रुपये में बेच रहा है। फिर उससे वह कितने में बेचने लगा, दो सौ रुपये ज़्यादा मिल जाएंगे। कितने रुपए ज़्यादा मिल जाएंगे, दो सौ रुपये ज़्यादा मिल जाएंगे यदि वह उसे पाँच प्रतिशत लाभ में बेचे। तो यहाँ पर देखिए हम क्रय मूल्य निकाल सकते हैं, इससे क्या निकाल सकते हैं, हम इसका क्रय मूल्य निकाल सकते हैं, सीधा का सीधा सीधा क्रय मूल्य निकाल सकते हैं, सौ से गुणा करेंगे तो क्रय मूल्य आ जाएगा। परंतु हमें क्रय मूल्य इसमें चाहिए नहीं, क्योंकि क्वेश्चन में आगे क्या लिखा, दुकानदार को बीस प्रतिशत का लाभ चाहिए, दुकानदार पाँच प्रतिशत के लाभ से संतुष्ट नहीं है। दुकानदार को कितना चाहिए, बीस प्रतिशत का लाभ चाहिए, मतलब सौ की वस्तु कितने में बिकेगी, एक सौ बीस में बिकनी चाहिए। कितने में बेचनी चाहिए, एक सौ बीस में बेचनी चाहिए। तो हमें सीधा करना है क्वेश्चन को, कैसे करेंगे, लाभ और हानि यहाँ पर दे रखी है, विपरीत है, तो दोनों कितने का अंतर हो जाएगा, सौ पर कितने का अंतर हो जाएगा, अंतर क्यों कितना अधिक मिल रहा है, यहाँ पर, यहाँ पर जो ज़्यादा मिल रहा है क्वेश्चन में वो तो मिल रहा है दो सौ रुपये ज़्यादा मिल रहा है। कितना ज़्यादा मिल रहा है, दो सौ रुपये ज़्यादा मिल रहा है। हमारे यहाँ पर कितना ज़्यादा मिल रहा है, सौ पर, पच्चीस रुपये ज़्यादा है। सौ पर कितना रुपया ज़्यादा है? पच्चीस रुपये। बीस प्रतिशत हानि यहाँ अस्सी में बिकेगा ही, ठीक है, ऐसे देख लो, और ये बिकेगा एक सौ पाँच में, तो ये कितने का अंतर हो गया? पच्चीस का। तो ये अंतर नीचे देंगे, लाभ और हानि विपरीत है तो जोड़कर नीचे दे दो, अंतर हो गया। क्वेश्चन में ज़्यादा मिल रहे हैं दो सौ रुपये, वो दो सौ रुपये क्वेश्चन वाले ऊपर दे दो। अब आपको यदि क्रय मूल्य ज्ञात करना होता तो सौ से गुणा कर देते, सीधा हो जाता, परंतु आपको कितना प्रतिशत लाभ चाहिए? बीस प्रतिशत लाभ चाहिए, इसलिए सौ की वस्तु कितने में बेचेंगे? एक सौ बीस रुपये में बेचेंगे, इसलिए कितने से गुणा करेंगे? एक सौ बीस, हमें लाभ चाहिए बीस परसेंट का, मतलब सौ की वस्तु कितने में बेचेंगे? एक सौ बीस रुपये में बेचेंगे। कितने में बेचेंगे? एक सौ बीस रुपये में बेचेंगे, इसलिए एक सौ बीस से हमने इसको गुणा किया, ठीक है, सीधा निकाल देंगे। आठ बार गया, बारह अंटे छियानवे, नौ सौ साठ रुपये में बेचेंगे, नौ सौ साठ रुपये में बेचेंगे, परसेंट का लाभ चाहिए। क्वेश्चन एकदम सरल है, परंतु यहाँ पर बच्चे परेशान हो जाते हैं कि क्या हुआ, दो प्रतिशत हानि पर बेच रहे थे पहले, अब कितने पर बेच रहे हैं? डेढ़ प्रतिशत हानि पर। कितने का अंतर है? हमें ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि हानि हमारी क्या होगी? कम होगी। हानि हानि है, सेम है तो मैंने कहा घटा दो, सेम है तो क्या कर दो? घटा दो। दो परसेंट से डेढ़ परसेंट में करेंगे तो हम घटा देंगे तो पॉइंट कितना आएगा? पाँच। हमें पॉइंट पाँच रुपये, पॉइंट पाँच पचास पाँच रुपये ज़्यादा मिल रहे हैं कितने पर? सौ पर। पॉइंट पहले दो प्रतिशत हानि थी, हानि घट गई, डेढ़ रुपया हो गया, दो से डेढ़ रुपया हो गया, मतलब पचास पैसे ज़्यादा मिलने लगे। कितने पर? सौ पर। क्वेश्चन में कितने ज़्यादा मिल रहे हैं? सौ, वो ऊपर दे दो, ज़्यादा के ऊपर ज़्यादा दे देंगे। यदि हमें क्रय मूल्य पूछता तो सौ से गुणा कर देते, क्योंकि हम सौ पर चल रहे हैं। हमें क्रय मूल्य नहीं पूछा गया, हमें क्या पूछा गया? पच्चीस प्रतिशत का लाभ चाहिए, तो सौ वाली चीज़ को कितने में बेचोगे? इसको गुणा में रखेंगे। सौ वाली चीज़ को कितने में बेचोगे? एक सौ पच्चीस में बेचेंगे। सौ वाली चीज़ को कितने बेचेंगे? एक सौ पच्चीस में बेचेंगे। पॉइंट हटाएंगे, ऊपर जीरो चला जाएगा, पाँच का भाग दे दो, ये कितने में बेचना पड़ेगा हमें? पच्चीस हज़ार में बेचना पड़ेगा। ये उत्तर हो गया।
अगर आपको वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और नए वीडियोज़ को पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए।